हेलो, आप सभी का बहुत बहुत नमस्कार। मैं सिद्धार्थ आप सभी का nursing gurukul के अमेजिंग से प्लेटफॉर्म पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता होगा कि अगर आपने RUHS Bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो ये चीज़ बहुत ही अच्छी तरीके से क्लियर होगी कि 11 अगस्त को आपका एंट्रेंस एग्जाम हुआ था, 11 अगस्त को एग्जाम हुआ था, 23 को आपकी आंसर की आई थी वगैरह वगैरह। बहुत सारी आंसर में त्रुटियां थी जिनको RUHS ने ठीक नहीं किया। उसके बाद भी अपना रिजल्ट कल रात को जारी कर दिया, कल शाम को 7-8 बजे के बीच में अपना रिजल्ट जारी किया। इस टोटली वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आपको अपना रिजल्ट कैसे देखना है, ठीक है। जो बच्चे ऐसे होंगे जिन्हें नहीं देखना आता, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिन्हें ये चीज़ भी अभी तक नहीं पता होगा कि रिजल्ट जारी हो चुका है। मैं बता दूं आपका, अगर आपने RUHS Bsc nursing का एंट्रेंस एग्जाम दिया था तो आपका बीएससी nursing का जो एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट था वो जारी हो चुका है, आप उसे चेक कर सकते हो। कैसे करना है स्टेप बाय स्टेप मैं इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा। साथ ही साथ आ, किस तरीके से करना है तो बताऊंगा ही बताऊंगा, साथ ही साथ में कब से काउंसलिंग हुई इसके बारे में भी बात करेंगे। Low Marks मार्क्स अगर आपके हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कट ऑफ क्या रहेगी गवर्नमेंट कॉलेज की, कट ऑफ क्या रहेगी टॉप गवर्नमेंट कॉलेजेस की, एसएमएस कॉलेज की क्या कट ऑफ रहेगी, और साथ ही साथ में क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी ताकि आप उन्हें उसे सही समय पर बनवा ले, ताकि भविष्य में जब आप काउंसलिंग कराओ तो उस टाइम पर आपको कोई दिक्कत परेशानी ना आए। इन सभी चीज़ों पर हम डिटेल में बात करने वाले हैं। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इन फ्यूचर RUHS Bsc nursing जब भी काउंसलिंग होगी तो काउंसलिंग में सारी मदद आपकी यहाँ पर की जाएगी। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो काउंसलिंग में मिस्टेक कर जाते हैं, जिनकी वजह से उनके मार्क्स अच्छे होते हुए भी उनको एक अच्छा कॉलेज नहीं मिल पाता, सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से, काउंसलिंग सही ना करने की वजह से। अगर आप काउंसलिंग सही से कराओगे, चॉइस फिलिंग सही से कराओगे तो 100% है कि थोड़ा बहुत कम नंबर भी होगा तो भी आपको एक कोई ना कोई कॉलेज मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, क्योंकि काउंसलिंग में बहुत ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलेगी। देखो, रिजल्ट चेक करने के लिए ना आपको इंटरनेट पर आना है, वहाँ पर आने के बाद बीएससी nursing, ठीक है, दो हज़ार चौबीस लिखना है, ठीक है। क्या लिखना है, दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम टू ज़ीरो टू फोर, ठीक है, RUHS भी लिख देना, ठीक है, RUHS Bsc nursing 2024 ऐसे लिखना है। जैसे ही आप लिखोगे, ध्यान से देखना, B S C nursing दो हज़ार चौबीस dot com R U H S B S C nursing 2024 करके एक वेबसाइट आएगी। RUHS की ही ऑफिशियल है, सब डोमेन पे शायद वर्क कर रहे हैं। तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि यहाँ पर रिजल्ट का ऑप्शन है, आंसर की का, एडमिट कार्ड का, प्रिंट फॉर्म का, फॉरगेट नंबर का है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे देख पाओगे कि यहाँ पे the result is live now, ठीक है। आपको जस्ट इसी पे क्लिक करना है, और अगर आपको आंसर की देखनी है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, या फिर अगर आप अपना रोल नंबर वगैरह भूल गए हो तो आप एडमिट कार्ड को दोबारा से डाउनलोड कर सकते हो, उसके बाद अपना लॉगिन करके आप अपना रिजल्ट देख सकते हो, ठीक है। जैसे आप रिजल्ट इज नाउ लाइव पे क्लिक करोगे, आपसे कुछ डिटेल्स मांगेगा। क्या डिटेल्स मांगेगा कि आप अपना रोल नंबर डालिए और अपनी डीओबी डालिए। जैसे ही आप अपना रोल नंबर और अपनी डीओबी डालेंगे, आपका जो स्कोर कार्ड है वो डाउनलोड होकर के आपके सामने आ जाएगा। आप उसे प्रिंट कर लो और आपके कितने मार्क्स आए हैं इस चीज़ की पुष्टि हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सर मेरे 60 है, 70 है, 80 है, 90 है, पंचानवे जितने भी मार्क्स हों, बिना शर्म के, बिना हिचकिचाए आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलना और कोई दिक्कत परेशानी हो तो आप हमें हमारे Instagram पे मैसेज कर देना, सर हमारे इतने मार्क्स हैं, हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, वो सारी चीज़ें बता देंगे। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनको जो अपना रोल नंबर भूल गए होंगे या फॉर्म नंबर भूल गए होंगे। ऐसे जो बच्चे हैं उनके लिए क्या है, आप क्या करना, फॉरगेट फॉर्म नंबर पे क्लिक करना। जैसे ही आप अपना फॉर्म नंबर पे क्लिक करोगे तो आप अपना मोबाइल नंबर डीओबी के अकॉर्डिंग सर्च कर सकते हो, अपना नाम और मम्मी के नाम से सर्च कर सकते हो। तो बेहतर रहेगा आप अपने मोबाइल नंबर और डीओबी के साथ जाओ। जब अपना मोबाइल नंबर, जिस मोबाइल नंबर से आपने रजिस्ट्रेशन किया था उस मोबाइल नंबर को डालेंगे और यहाँ पर डीओबी पर क्लिक करेंगे और सर्च करेंगे, आपका जो भी स्कोर कार्ड है वो आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से आप फॉरगेट कर सकते हैं। जैसे आप फेसबुक, Instagram का आईडी पासवर्ड फॉरगेट करते हैं, ये सेम उसी तरीके से। नेक्स्ट दूसरा टॉपिक क्या रहेगा कि कब से काउंसलिंग स्टार्ट होगी। देखो होता क्या है, जब भी रिजल्ट जारी होता है दो से चार दिनों के अंदर हो जाती है, लेकिन RUHS के अंदर आपको बहुत सारी त्रुटियां देखने को मिली होंगी कि लेट हो जाता है, तो हो सकता है तीन से चार दिन का समय भी लग जाए, लेकिन अभी तक कोई भी काउंसलिंग का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। और जब भी काउंसलिंग का नोटिफिकेशन जारी होगा उसकी इन्फॉर्मेशन आपको बहुत ही जल्दी, बहुत सही समय पर nursing gurukul प्रोवाइड कराएगा। और काउंसलिंग स्टेप बाय स्टेप कैसे करनी हो इसकी भी प्रोसेस की पूरी वीडियो आपको डिटेल्ड आपको इसी चैनल पर मिलेगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना क्योंकि काउंसलिंग एक बहुत बड़ा पार्ट होता है आपकी कॉलेज में एडमिशन पाने के लिए। ठीक है, और अब हम देखेंगे कितने मार्क्स पे मिलेगा कॉलेज और Low Marks है तो क्या करना है, प्राइवेट मिलेगा, गवर्नमेंट मिलेगा, और डॉक्यूमेंट कौन कौन से आपको तैयार अभी से करवा लेने हैं ताकि आपको इन फ्यूचर जब भी चॉइस फिलिंग हो, होने के बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है उस टाइम पे आपको कोई दिक्कत परेशानी ना आए। इन देखो अगर हम बात करें गवर्नमेंट कॉलेजेस की तो आपको ये चीज़ पता होगी, गवर्नमेंट में आपको दो तीन टाइप के कॉलेजेस मिलते हैं, like top government colleges, top government college, ठीक है, जिसकी मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखी टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेज, क्या टॉप टेन गवर्नमेंट कॉलेज की बना रखी। पहले नंबर पे आपका एसएमएस आता है, ठीक है, दूसरे नंबर पे RUHS आता है, ठीक है, जो कि दोनों जयपुर में है। कहाँ पर है? जयपुर में। इसी प्रकार से थोड़ा सा मीडियम मीडियम गवर्नमेंट कॉलेजेस आते हैं, ठीक है, फिर लो गवर्नमेंट कॉलेजेस आते हैं। तो देखो ध्यान रखना कि अगर आपको एसएमएस पर्टिकुलर ही चाहिए तो एसएमएस याद रखना 88 प्लस मार्क्स वालों को ही मिलेगा, और बाकी के जो आर आर कॉलेजेस हैं याद रखना वो 82 अगर प्लस हैं आपके तो फिर ये टॉप 10 के जो बचे हुए नौ कॉलेजेस हैं ये मिलने के चांसेस आपको काफ़ी ज़्यादा रहेंगे कि अगर आपके 82 प्लस हैं तो फिर बचे हुए आठ कॉलेजेस जो हैं, बचे हुए आठ कॉलेजेस हैं टॉप गवर्नमेंट के, वो आपको मिलने के बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे। लेकिन वहीं पे मीडियम की बात करें तो मीडियम आपको 72 प्लस, 75 प्लस और थोड़ी सी डिपेंड भी करेगा क्योंकि इसमें थोड़े से नंबर ज़्यादा रहे स्टूडेंट्स के जिन्होंने एग्जाम दिया है। तो आप मान के चलो मीडियम गवर्नमेंट अगर आपको चाहिए है तो आपका मिनिमम 75 प्लस मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। वहीं पर अगर आपको लो लो कॉलेज की बात करें तो सेवेंटी प्लस भी मिल जाएगा, ठीक है, मिल जाएगा। और अब हम बात करें सर कितने भी नंबर, एक सेफ स्कोर बता दीजिए जिस पर अगर हमारा हो तो हमें कोई ना कोई गवर्नमेंट मिल जाएगा, चाहे वो लो हो चाहे कैसा भी गवर्नमेंट कॉलेज हो। तो मैं आपको बता दूं अगर आपका 60 प्लस मार्क्स हैं, क्या 60 प्लस मार्क्स हैं तो फिर आपको गवर्नमेंट कॉलेज, क्या 60 प्लस मार्क्स हैं तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। कि हाँ, एटलीस्ट फर्स्ट राउंड में नहीं, सेकंड राउंड में नहीं, मॉप अप राउंड में ही सही, लेकिन आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। बस आपको सब्र और धैर्य रखना होगा अपने अंदर, और जब ये राउंड होंगे, round two, round three, mop up, उस टाइम पे आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा, ठीक है। और जब भी round two, round three mop up होगा, आपको हम पूरी तरीके से सहायता करेंगे। वहीं पर बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनके 40, 45, 50, 55, ठीक है, और नंबर तक आ रहे होंगे। तो मैं बता दूं, अगर आप 40 से लेकर के 55 के बीच में लाई कर रहे हो, क्या 40 से 55 के बीच में लाई कर रहे हो, तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएंगे और जितने ज़्यादा मार्क्स होंगे उतना अच्छा प्राइवेट कॉलेज आपको काउंसलिंग के थ्रू ही मिलेगा। लेकिन अगर आपके 40 से मार्क्स कम हैं तो फिर मुझे नहीं लगता कि शायद आपको काउंसलिंग में कोई भी कॉलेज अलॉट हो। आप डायरेक्ट जाकर के किसी कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं अगर सीटें खाली हों। उसके लिए आपको कॉलेजेस के नाम गूगल पर सर्च करके देखने होंगे कि किस कॉलेज में आपको बिना एग्जाम दिए डायरेक्ट एडमिशन लिया जाता है, तो आप वहाँ जाओ, फीस पता करो, फीस पेमेंट करो, आप एडमिशन ले सकते हो। बहुत सारी कॉलेजेस हर डिस्ट्रिक्ट में है रा, राजस्थान के अधिकतर, और बाकी ये जो कम नंबर वाले हैं इनको थोड़े कम, चालीस वाले थोड़ा सा चांसेस कम रहता है कॉलेज मिलने का, लेकिन पैंतालीस ऊपर एकदम है तो कन्फर्म है आपको कोई ना कोई प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। बाकी अब बच्चों का बहुत बड़ा कंसर्न क्या रहता है, सर ऐसा कौन कौन सा डॉक्यूमेंट है जिसकी हमें रिक्वायरमेंट पड़ेगी। तो मैं बता दूं, सबसे पहले डॉक्यूमेंट्स कौन कौन सी रिक्वायरमेंट लगेगी। आपका आपका आधार कार्ड होना चाहिए, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट चाहिए होता है, ठीक है, और करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होता है, एडमिट कार्ड चाहिए होता है, ऐसी इसी करके तमाम चीज़ें चाहिए होती है। इस पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दोनों मिल जाएगी, कट ऑफ वाली भी मिल जाएगी, ठीक है, और डॉक्यूमेंट्स वाली भी मिल जाएगी, आप उसे देख सकते हो। फर्दर हम नेक्स्ट वीडियो भी एक बहुत ही यूनिक तरीके से बता बना देंगे कट ऑफ पे, क्योंकि हमने रिजल्ट के पहले एक वीडियो बना रखी थी एक्सपेक्टेड जो की थी। अब रिजल्ट आने के बाद एक्चुअल में पता चला है कि बच्चों के कितने मार्क्स आए हैं, कितने नहीं आए हैं। जब आप कमेंट करोगे इस चीज़ पे हम एनालिसिस करेंगे कि भाई कितनी ज़्यादा कट ऑफ जाने के चांसेस हैं, क्योंकि कमेंट में जब आप लिखोगे कि सर मेरे इतने मार्क्स हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम एनालाइज करेंगे, फिर आपको एक एक्सपेक्टेड डेटा बता पाएंगे कि कितने नंबर आपको कॉलेज मिलेगा, कितने पर नहीं मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए thank you, have a nice day. फिर भी अगर आपको लगता है कि ऐसी कोई जानकारी है जो आपको अभी तक मैंने क्लियर नहीं किया तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। अगर वहाँ पर रिप्लाई टाइम पे ना मिले तो आप हमें हमसे Instagram पे भी पूछ सकते हैं। Instagram का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a nice day, bye bye.